एक बहुत ही पूछे जाने वाला सवाल कि JRF करने के बाद में एक्चुअली होता क्या है, प्रोसेस क्या है। आप कहते हैं कि सैलरी मिलती है, एग्जैक्टली कितनी मिलती है, कैसे वो आती है। तो आज इस वीडियो में हम लोग उसी को पूरा जो JRF से रिलेटेड है सारे को मैं बताने वाला हूं, तो आपको एंड तक जुड़े रहना है। देखिए, जब आप UGC NET JRF की एग्जाम देते हैं तो जनरली आपने देखो UGC NET, UGC NET, JRF को कोई बोलता भी नहीं है ना, इतना लंबा शब्द कोई बोलना नहीं चाहता है। नेट का एग्जाम दे रहा हूं या दे रही हूं, इसी तरह से आप भी लोगों को इसी तरह से बोलते हो। तो होता क्या है स्टूडेंट्स, जब आप UGC NET JRF के एग्जाम में जाते हैं तो नेट और JRF के लिए एग्जाम्स अलग नहीं होती है। सबसे पहले तो मैं बता दूं, उसी पेपर में एग्जाम्पल बता रहा हूं कि अगर आपके 200 में से 180 मार्क्स आते हैं तो आपका नेट क्लियर हो जाता है, और अगर आपके 15 या 20 नंबर ज्यादा आते हैं, वो कट ऑफ के ऊपर डिपेंड करता है, तो आपका उसी सब्जेक्ट में JRF क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो ये मैं एक एग्जाम्पल बता रहा हूं आपको, जो नंबरिंग्स होती हैं वो डिफरेंट डिफरेंट होती हैं अलग अलग सब्जेक्ट के लिए। ऑलराइट, तो आपको पता है अपना जो क्वेश्चंस आते हैं वो है 150, PAPER1 और पेपर 2 दोनों मिला के 150 क्वेश्चंस है, 300 मार्क्स होते हैं और 180 मिनट्स आपको मिलते हैं। 3 घंटे का लगातार पेपर होगा और इस बार कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ना होकर ओएमआर होने वाला है। ठीक है, जो लास्ट डेट है फिलअप एग्जाम फॉर्म को फिलअप करने की वो है नाइनटीन्थ मई, है ना, 19 मई लास्ट डेट है। पहले 10 थी, फिर 15 हुई, फिर 19 हुई। चलो अब मैं अज्यूम कर रहा हूं कि आपका सपोज करो JRF क्लियर हो गया। अब JRF करने के बाद में क्या होता है, आप एक जो पीएचडी करने के लिए जनरली हमें क्या करना पड़ता है कि किसी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना पड़ता है। अब तो वो, वो, वो रूल्स भी चेंज हो गए हैं। अब आपको UGC NET के नंबर से ही आप आ, किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर पीएचडी कर सकते हैं। अगर आपने JRF किया है तो आप देखेंगे सामने से यूनिवर्सिटी आपको बुलाएगी कि हमारे पास आइए, because research scholar competitive exam clear किया हुआ किसको पसंद नहीं है। तो सब जो कॉलेजेस होती हैं वो आपको चाहेंगे कि आप उनके वहां रिसर्च करें। तो आपके पास खूब सारे जो है कॉलेजेस के ऑप्शंस आएंगे, तो आप बेस्ट चूज कीजिए और आप इसमें एडमिशन ले लीजिए। जब आप एडमिशन लेंगे उसके बाद में JRF स्टार्ट होगी। तो सबसे पहले तो बात यह है कि हमारी जो फेलोशिप होगी वो कब आएगी, एडमिशन में ले, पीएचडी में एडमिशन लेने के बाद में आएगी। ऐसा नहीं है कि जिस दिन रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है उस दिन उस दिन से ही आपका सैलरी आना स्टार्ट हो जाएगा, ऐसा नहीं है। पीएचडी में आपको एडमिशन लेना होगा। तो JRF की जो JRF का अवार्ड लेटर जो आता है ना, वो 3 साल के लिए वैलिड होता है। पहले 2 साल के लिए था, अब 3 साल के लिए हो गया है। इसका मतलब ये है कि आपकी जो नेट की डिग्री सर्टिफिकेट आता है कि आपने नेट क्लियर कर लिया है, वो लाइफ टाइम के लिए वैलिड है। But JRF junior research fellowship का जो अवार्ड लेटर वो 3 साल के लिए वैलिड रहता है। अगर उन 3 सालों में आपने अगर आ, किसी पीएचडी में एडमिशन नहीं लिया तो आपको फिर वापस नेट JRF करना पड़ेगा। तो ये चीज याद रखनी है, ठीक है।
चलिए, तो जब आप एडमिशन लेते हैं JRF के अंदर तो वो दो साल के लिए JRF कहलाता है, जूनियर रिसर्च फेलोशिप कहलाता है या फेलो कहलाते हैं। दो साल बाद में आप सीनियर हो जाते हैं और आपको एसआरएफ बोला जाता है तीन साल, अगले जो तीन साल होते हैं। और यूजीसी ये कंसिडर कर रही है कि लगभग पांच साल तो आपको लगेंगे ही पीएचडी करने में। ओके, चलो यहां तक ठीक है। उसके बाद में बात आती है कि अपने जो JRF में आपकी जो अमाउंट आता है, जो अनुदान, जो ग्रांट आता है, वो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन से आता है और कितना आता है, थर्टी सेवन थाउजेंड पूरे पूरे दो साल के लिए, मतलब थर्टी सेवन थाउजेंड पर मंथ आपका फिक्स्ड है, वो आपके अकाउंट में आएगा ही आएगा। उसके बाद में आता है एचआरए स्लैब। तो एचआरए स्लैब क्या होता है? एचआरए स्लैब ये nine percent, eighteen percent, twenty seven percent क्या है, ये हमारे सिटीज के ऊपर डिपेंड है। आपको हाउस रेंट अलाउंस बोला जाता है इसको। पहले ये कम था, अब ये बढ़ा दिया गया है। अब आप बोलेंगे सर नाइन, नाइन, एटीन, ट्वेंटी सेवन किसके लिए है? तो बेसिकली अगर आप टायर थ्री सिटी में हैं तो नाइन परसेंट आपको एचआरए मिलेगा, बिकॉज वहां पे महंगाई कम होती है, इन्फ्लेशन रेट्स कम होती है, वहां पे रेंट जो वैल्यू होती है वो कम होती है, और जो कमोडिटीज की जो होता है, जैसे मान लो कुछ भी हो सकता है, आप दिल्ली में जाएंगे तो वहां पे सामान आपको महंगा ही मिलेगा, और जो एक टायर टू टायर थ्री सिटी में जाएंगे तो वहां पर आपको रेंट भी कम देना होगा और आपका ट्रांसपोर्टेशन बहुत सारी चीजें कम हो जाएगी। तो उसके अकॉर्डिंग ये स्लैब बनाए हुए हैं। तो टायर वन सिटी में twenty seven percent H R A, tier two city में एटीन परसेंट और टायर थ्री के अंदर आपको नाइन परसेंट। हम लोग मान के चलते हैं कि आप कौन सी कैटेगरी में फॉल कर रहे हो, जनरली टायर टू सिटी में आप सपोज कीजिए, अज्यूम कीजिए, तो आपको ये आपको एचआरए मिलने वाले हैं। थर्टी सेवन के अलावा है ये थ्री थाउजेंड, मतलब थर्टी थ्री हंड्रेड के लगभग, यहां पर सिक्सटी सिक्स हंड्रेड के लगभग और ये टेन थाउजेंड के लगभग। तो थर्टी सेवन में आपने क्या कर दिया, मैंने सेवन थाउजेंड प्लस कर दिया कि ये, ये आपको एचआरए है अकॉर्डिंग टू, अ, अपनी मिनिस्ट्री। ये वो लोग कहते हैं कि आपके सात हजार रेंट है वो हम देंगे रहने का। फिर आता है Contigency Fund. मान लो रिसर्च करने के दौरान आपने दो साल में से रिसर्च करी, तो रिसर्च करके करने के दौरान आपका जो ट्रैवलिंग करनी पड़ी या फिर आपको और कोई रिसर्च पेपर वगैरह है, ये सब चीजें आपको लाने पड़े, तो उसके लिए क्या क्या आपको साल के बीस हजार रुपए मिलते हैं, है ना। आपको बिल, बिल, आ, आपको पेश करने होंगे नोडल ऑफिसर को कि देखो ये मेरा लगा था रिसर्च करने के दौरान, ये आप क्लेम कर सकते हो। ये फिक्स्ड नहीं है कि आपको मिलेगा ही, बट हम लोग कंसिडर करें कि मिल जाएगा। तो अगर ट्वेंटी और ट्वेंटी, ट्वेंटी थाउजेंड आपको एक साल में मिलेगा, ये महीने भर का नहीं है। वो दोनों ऊपर वाले जो स्लैब है thirty seven thousand plus seven thousand, वो हर महीने आपको मिलने वाले हैं। ये आपको साल में एक बार मिलेगा, तीन महीने में एक बार मिलता है अपना Contigency Fund वाला, ठीक है। तो अगर मैं इसको एक साल कर रहा हूं और अगर इसको मान लो तीन साल अगर मिला हमें को, तो अगर इसको डिवाइड करूं मैं तो सोलह सौ रुपए महीने का पड़ता है, ठीक है।
मिलेगा नहीं सोलह सौ रुपए, बट हम लोग मान के चल रहे हैं कि सोलह सौ रुपए महीने का आपको मिलेगा। तो अगर इसको प्लस करेंगे तो आप खुद सोचिए thirty seven thousand plus seven thousand plus sixteen hundred आपका बन गया approximately forty six thousand rupees per month आपको जो है जब JRF आप क्लियर करते हैं तो आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। अब JRF हो गई, JRF के बाद में आप क्या करेंगे, एसआरएफ हो जाएंगे। दो साल बाद में आप क्या हो जाएंगे, सीनियर रिसर्च फेलो बन जाएंगे। तो आपका जो बेस है, JRF का जो बेसिक सैलरी है वो है थर्टी सेवन थाउजेंड, एसआरएफ की जो बेसिक सैलरी है वो फोर्टी टू थाउजेंड हो जाती है। ओके, ये UGC NET के एस्पायरेंट्स के लिए है। और उसके बाद में जो आपका स्लैब है वो भी इंक्रीज होता है, एटीन परसेंट ऑफ आपकी बेसिक सैलरी। ओके, तो ये भी बढ़ गया। दूसरा है कि जो Contigency Fund होता है वो इक्वल रहता है, ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड रहता है हर साल, चाहे वो JRF हो या एसआरएफ हो। तो अप्रोक्सीमेट जो आपके पास में ग्रांट आया है वो आया है फिफ्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड के लगभग। तो ये आपको अगले तीन साल के लिए हर महीने मिलने वाला है। तो ये होता है अपना JRF टू एसआरएफ में, मतलब JRF एसआरएफ में डिफरेंस है। अब जब आप JRF से, मतलब आपने दो साल JRF किया, उसके बाद में जब आप एसआर, एसआरएफ में एंटर करेंगे तो आपको वहां पर एक पूरी कमेटी वगैरह बिठाई जाती है, आपके ऑफिसर्स आते हैं, आपके सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट्स हैं, आप बैठोगे उसमें कि आपने किया क्या है, है ना। तो आपके पास जब JRF करें तो कुछ ना कुछ ऐसा होना चाहिए कि आपको JRF से एसआरएफ में प्रमोट किया जाए। बहुत कम ऐसा होता है कि बहुत कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आती है, जनरली नहीं आती है, तो कुछ रिसर्च पब्लिकेशन पेपर्स वगैरह हैं वो आप रेडी रखिए, आपको करना ही करना है, ठीक है। तो अपग्रेडेशन होता है JRF से एसआरएफ में जब जाने के लिए पूरा एक कमेटी बैठा जाता है कि whether the person deserves to be SRF और नॉट, राइट। चलो, तो इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। रोज सुबह ग्यारह बजे PAPER 1 के ऊपर हमारी क्लासेस होती हैं और पेपर टू की जो क्लासेस होती हैं वो शाम को चार बजे होती है। तो आप इस तरह से दोनों PAPER 1 और पेपर टू की तैयारी कर सकते हैं और आप भी एनटीए नेट टॉपर बन सकते हैं, JRF को क्लियर कर सकते हैं और जो मैंने अभी बताया आपको इन सब चीजों का लाभ उठा सकते हैं। और अगर आपको डीप स्टडी करनी है, ऑब्वियसली टॉपर बनने के लिए JRF करने के लिए मेहनत तो करनी ही पड़ेगी, तो हमारे रिकॉर्डेड कोर्सेज आपको मदद करेंगे, हमारी टेस्ट सीरीज आपको मदद करेगी जो कि यूनिट वाइज है और फुल मॉक लेंथ टेस्ट भी है। और अगर आपको बैच लाइव में इंटरेस्ट है कि लाइव पढ़ना अच्छा लगता है तो PAPER 1 का हमारा लाइव बैच भी है। ओके, चलिए आपको किस तरह से ये मिल सकता है, UGC NET पे जाएंगे, ज्योग्राफी पे जाओ या PAPER 1 पे जाओ, उसके बाद में आपको यहाँ पर माय कोर्सेज में देखिए लाइव क्लासेस और हमारी ये रिकॉर्डेड क्लासेस दोनों अवेलेबल है। व्यू डिटेल्स में जाएंगे तो यहाँ पर आपको पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। आपको क्या करना है, IFS थर्टी जो कोड है वो उपयोग करना है जिससे आपको डिस्काउंट मिल जाए, ठीक है। और किसी भी तरह की कोई और भी आपको क्यूरी आ रही है, कोई भी डाउट है, कोई भी प्रॉब्लम्स आ रही है साइन अप करने में या कुछ भी और, तो आप हमारे इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो और हमारा जो एप्लीकेशन है उसको आप जरूर रखिए अपने पास में, बिकॉज वहां पर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स मिलेंगे, पेपर का एनालिसिस मिलेगा, साथ ही साथ में आप देखेंगे कि अपना कट ऑफ वहां पर अवेलेबल है। ये सारी की सारी चीजें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल होती है। और जो हम लोग यूट्यूब सेशंस लेते हैं उसके बाद में आपको क्विज प्रोवाइड किए जाते हैं और उसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड की जाती है रिवीजन पर्पज के लिए। तो ये बहुत सारी चीजें आपको IFAS प्रोवाइड कर रहा है, तो जुड़ जाइए और अपनी तैयारी को स्टार्ट कर दीजिए। Thank you so much and see you in the next one.